आप देख रहे हैं भारत प्लस, देश की बात।
अरे मेरे भगवान, ओ मेरे मालिको, बेगा करो रे मेरा काम को रे, ओ मेरे भगवान।
नमस्कार, भारत प्लस में आपका स्वागत है। राजस्थान में क्रूरता की सारी हदें पार कर दी गई हैं, फिर भी कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता जो दूसरे राज्यों की घटनाओं पर दूसरी सरकारों को गुनहगार मानती हैं, लेकिन इस घटना पर न राहुल गांधी न प्रियंका गांधी, यहां तक कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी कुछ भी नहीं बोला है। इस घटना को लेकर देश भर के साधु संतों और आम लोगों में आक्रोश है। राजस्थान के करौली जिले के सपोटरा इलाके के बूकना गांव में दबंगों ने एक लाचार पुजारी_बाबूलाल_वैष्णव की बेरहमी से जलाकर हत्या कर दी। उनका शव शुक्रवार देर रात जयपुर से उनके गांव लाया गया, लेकिन पुजारी के परिवार ने अंतिम संस्कार करने से इनकार कर दिया है। परिवार ने पचास लाख रुपए के मुआवजे और एक सदस्य को सरकारी नौकरी देने की मांग रखी है। परिवार और गांव का कहना है कि आरोपियों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। ऐसे गुनहगारों की मदद करने वाले पटवारी और पुलिसकर्मियों के खिलाफ भी कार्रवाई होना चाहिए। पुजारी के परिवार का कहना है कि जब तक मांगें पूरी नहीं की जाती तब तक अंतिम संस्कार नहीं करेंगे। इस निर्मम घटना को लेकर गांव में विरोध प्रदर्शन जारी है। जमीन विवाद के कारण सात अक्टूबर को बाबूलाल को गांव के दबंगों ने पेट्रोल डालकर जला दिया था। जयपुर के एस एम एस अस्पताल में इलाज के दौरान उनकी आठ अक्टूबर को मौत हो गई। इस घटना में पुलिस ने मुख्य आरोपी कैलाश मीणा को गिरफ्तार कर लिया है। इसके साथ ही अन्य आरोपियों की तलाश भी जारी है। राजस्थान में दिन प्रतिदिन बढ़ रहे अपराधों को लेकर राज्यपाल कलराज मिश्र ने भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से बात की है। राज्यपाल ने करौली में पुजारी को जिंदा जलाने और बाड़मेर में नाबालिग से बलात्कार जैसे सघन अपराधों और प्रदेश की कानून व्यवस्था के बारे में चिंता जताई है। इसी बीच सांसद डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा, पूर्व विधायक मानसिंह भी पीड़ित परिवार के घर पहुंच गए और धरना दिया। किरोड़ी लाल मीणा ने कहा, गांव की सभी जातियों के पंच के साथ बातचीत के बाद यह फैसला हुआ है कि पुजारी परिवार को हर हाल में न्याय मिलना चाहिए, अपराधियों को सख्त सजा मिलनी चाहिए। मैंने पुजारी के परिवार को एक लाख रुपए की आर्थिक सहायता दी है। इसके अलावा भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया ने पूरे मामले में तीन सदस्यीय कमेटी का गठन किया है। इसमें सांसद रामचरण बोहरा के साथ राष्ट्रीय मंत्री अलका गुर्जर और जितेंद्र मीणा को भी शामिल किया गया है। पुलिस के मुताबिक पीड़ित ने बताया था, कैलाश मीणा अपने साथी शंकर, नमो किशन और राम लखन के साथ मंदिर के बाड़े पर कब्जा कर छप्पर लगा रहा था। हमने विरोध किया तो पेट्रोल डालकर आग लगा दी। हमारा परिवार मंदिर की पंद्रह बीघा जमीन पर खेती कर अपना गुजारा करता है। बाबूलाल वैष्णव सपोटरा तहसील के बोकना गांव के पुराने राधा कृष्ण मंदिर में पूजा करते थे। ग्रामीणों ने मंदिर के लिए खेती की जमीन दान दी थी, जो राजस्व रिकॉर्ड में मंदिर माफी में दर्ज है।
करीब एक महीने पहले कुछ लोग जमीन पर कब्जा करने की कोशिश करने लगे। पुजारी ने पंच पटेलों से शिकायत की थी। चार पांच दिन पहले भी गांव के सौ घरों की बैठक हुई थी, जिसमें पंचों ने पुजारी का समर्थन किया था। लेकिन बुधवार को हुई इस घटना ने पूरे गांव और देश को झकझोर के रख दिया है। किसी भी प्रदेश की सरकार हो, उन्हें ऐसी घटनाओं पर कड़ा कानून बनाना चाहिए ताकि ऐसे अपराधों पर लगाम लगाई जा सके। ऐसे अपराधों पर राजनीति नहीं बल्कि पीड़ित परिवारों को न्याय दिलाना चाहिए। ऐसी ही जानकारियों के लिए आज ही आप हमारे channel Bharatplus को सब्सक्राइब करें। आप देख रहे हैं Bharatplus, देश की बात।